दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mains Education में। हाँ, सोशोलॉजी मतलब कि समाजशास्त्र का पहला पेपर के आंसर मैंने बता दिए हैं। अब मैं आंसर बता रहा हूँ आपको पेपर नंबर सेकंड के। BA third year regular private main examination 2021 और आज है दोस्तों 13 जून 2021। तो आपको मैं समाजशास्त्र सोशोलॉजी का पेपर नंबर सेकंड बता रहा हूँ, जिसका नाम है methods of research social research, मतलब कि सामाजिक अनुसंधान की विधियाँ। ये आपका समाजशास्त्र का पेपर के आंसर में बताऊंगा दोस्तों। रेगुलर वालों के लिए 40 नंबर का रहेगा और प्राइवेट वालों के लिए 50 नंबर का रहेगा। सारे जो पांच प्रश्न हैं जो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बता दिए थे, लेकिन पांचों प्रश्न एक बार और देख लीजिए और पांचों प्रश्नों के आंसर मैं आपको बताऊंगा। पहला प्रश्न है उपकल्पना किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं लिखिए, तो इसका आंसर भी आपको मैं ये बता दूंगा। इसके बाद में वैयक्तिक अध्ययन पद्धति की प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए, तो इसका आंसर भी मैं आपको बताऊंगा। लिकर्ट पैमाने की विवेचना कीजिए, माध्यिका का अर्थ एवं विशेषताएं लिखिए और चित्र रचना के नियमों को समझाइए। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, उपकल्पना किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं लिखिए। तो ये आपके सामने आ चुका है, उपकल्पना किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं। तो सबसे पहले आपको परिभाषा इस प्रकार से लिखनी है। ठीक है, ये जो प्राकल्पना और उपकल्पना दोनों एक ही बात है, कंफ्यूज बिल्कुल भी आपको नहीं होना है। आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे, प्राकल्पना की परिभाषा एवं अर्थ या फिर उपकल्पना की परिभाषा एवं अर्थ। विभिन्न विद्वानों ने प्राकल्पना को इस प्रकार परिभाषित किया है। Webster New International Dictionary of the English Language के अनुसार प्राकल्पना एक विचार, दशा या सिद्धांत होती है जो कि संभवतः बिना किसी विश्वास के मान ली जाती है, जिससे कि उससे तार्किक परिणाम निकाले जा सके और ज्ञात या निर्धारित किए जाने वाले तथ्यों की सहायता से इस विचार की सत्यता की जांच की जा सके। लुंडबर्ग के अनुसार प्राकल्पना एक काम चलाऊ सामान्यीकरण है जिसकी सत्यता की परीक्षा अभी बाकी है। और बोडागर्स के अनुसार एक प्राकल्पना एक प्रस्तावना है जिसका परीक्षण किया जाना है। इसके बाद में देखेंगे आप डाउन्स के अनुसार, डाउन्स सेंड के अनुसार आपको क्या लिखना है देख लीजिए। प्राकल्पना अनुसंधान की समस्या के लिए सुझाया गया उत्तर है। अब इन सारी परिभाषाओं के माध्यम से, उपयुक्त परिभाषाओं से स्पष्ट है कि प्राकल्पना एक ऐसा पूर्व विचार, निष्कर्ष कथन, सामान्यीकरण, अमूर्तिकरण, अनुमान या प्रस्तावना है जिसे अनुसंधानकर्ता अपनी शोध की समस्या हेतु निर्मित करता है और उसकी सत्यता की जांच करने के लिए आवश्यक सूचनाओं का संकलन करता है। एक प्राकल्पना विभिन्न चरों के बीच संबंधों को स्थापित करती है। प्राकल्पना सामाजिक अनुसंधान, खोज और आधार प्रदान करती है। नवीन ज्ञान प्राप्ति की प्रेरणा प्रदान करती है। प्राकल्पना की तुलना हम ध्रुव तारे या कुतुबनुमा से कर सकते हैं जो अध्ययनकर्ता का मार्गदर्शन करती है और उसे सही दिशा बताती है। इस प्रकार से आपको लिखना है। प्राकल्पना के अभाव में अनुसंधान के क्षेत्र में हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते। ये तो आपकी हो जाएगी जो उपकल्पना है इसकी परिभाषा। जैसे देख सकते हैं ये उपकल्पना की परिभाषा हो चुकी है। अब इसकी हम देखेंगे विशेषताएं। क्या देखेंगे? विशेषताएं देखेंगे। तो चलिए देखते हैं इसकी विशेषताएं।
ये विशेषताएं आपके सामने आ चुकी है, एक अच्छी उपकल्पना या प्राकल्पना की विशेषताएं। तो इसमें आप इस प्रकार से लिखेंगे। देखिए, प्राकल्पना केवल ख्याली पुलाव तथा मीठे सपने नहीं होने चाहिए, वरन ऐसी होनी चाहिए जिनका प्रयोग हम अनुसंधान में कर सकें। एक उत्तम और उपयोगी प्राकल्पना में निम्नांकित विशेषताएं अथवा गुण होने चाहिए। देख सकते हैं, सबसे पहली विशेषता है इसकी स्पष्टता। प्राकल्पना दो दृष्टि से स्पष्ट होनी चाहिए, एक भाषा की दृष्टि से तथा दूसरी अवधारणा की दृष्टि से। प्राकल्पना में प्रयुक्त शब्द और उनके कार्य तथा विचार स्पष्ट भ्रमर रहित होने चाहिए। जहां संभव हो विशिष्ट शब्दों की परिभाषा और व्याख्या भी दी जानी चाहिए। प्राकल्पना में प्रयुक्त शब्द ऐसे हों कि दूसरे लोग भी इनका सही अर्थ समझ सकें। प्राकल्पना की स्पष्टता अनुसंधानकर्ता की सूझबूझ और अनुभव पर निर्भर करती है। इसके बाद में जो इसकी दूसरी विशेषता है ये आपको इस प्रकार से लिखना है। देख सकते हैं, प्रयोग सिद्धता। प्राकल्पनाओं में इस प्रकार की अवधारणाओं का उपयोग होना चाहिए जिनकी सत्यता की जांच वास्तविक तथ्यों के आधार पर की जा सके। प्राकल्पना में किसी नैतिकता अथवा आदर्श को प्रस्तुत करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए, अर्थात उसमें अच्छे और बुरे जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। तो इसको आप यहीं तक लिख देना, ठीक है, यहाँ से लेकर के तो आप इसको यहाँ तक लिख सकते हैं। अगली विशेषता है विशिष्टता। एक प्राकल्पना को अध्ययन विषय के किसी विशिष्ट पहलू से संबंधित होना चाहिए। सामान्य शब्दों में व्यक्त की गई प्राकल्पना का परीक्षण करना कठिन होता है एवं उसका क्षेत्र भी विस्तृत एवं अनिश्चित होता है। ऐसी प्राकल्पना तथा संकलन की दृष्टि से अनुपयोगी होती है। अतः यह आवश्यक है कि उपयोगी अध्ययन के लिए हम विशिष्ट और छोटी-छोटी प्राकल्पनाएं बनाएं जो हमें तथ्यों के संकलन में शोध को व्यवस्थित करने एवं निष्कर्ष निकालने में सहायता प्रदान कर सके। तो इसको आप यहाँ तक लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद में अगली विशेषता आप देखिए, उपलब्ध प्रविधियों से संबंध। ये आपकी अगली विशेषता हो जाएगी। देख सकते हैं, उपलब्ध प्रविधियों से संबंध। प्राकल्पना का निर्माण करते समय इस बात का महत्वपूर्ण ध्यान रखना चाहिए कि उसकी सत्यता परख उपलब्ध प्रविधियों के द्वारा हो सके। इसके लिए आवश्यक है अनुसंधानकर्ता को उपलब्ध प्रविधियों की जानकारी हो। तो इसको आप यहीं तक आप लिख देना, ठीक है, ज़्यादा लंबा चौड़ा करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में ये पांचवा आप लिखेंगे सिद्धांत समूह से संबंधित, ठीक है, सिद्धांत समूह से संबंधित। इसमें आप लिखेंगे गुड एवं हार्ट कहते हैं कि सामाजिक अनुसंधान के नौसिखिए विद्यार्थी इस नियम की ओर अक्सर अवहेलना कर जाते हैं कि उनकी प्राकल्पना किसी सिद्धांत से संबंध नहीं होती। सामान्यतः वे ऐसे विषय का चयन करते हैं जो उन्हें रुचिकर तथा आकर्षक प्रतीत होता है। वे इस बात का ध्यान नहीं रखते कि उनका अनुसंधान कार्य पूर्व प्रचलित किसी सिद्धांत को गलत प्रमाणित करने अथवा उसकी पुष्टि करने या उसे संशोधित करने में सहायक होगा या नहीं। तो ये आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है, ये पांचवा। तो ये आपकी जो उपकल्पना है इसकी विशेषताएं भी कंप्लीट हो गई है। अब मैं आपको बता रहा हूँ अगला क्वेश्चन, ठीक है। ये पहला प्रश्न आपका कंप्लीट हो चुका है, उपकल्पना की परिभाषा तथा विशेषताएं दीजिए। इसके बाद में अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। वैयक्तिक अध्ययन प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका आ चुका है, वैयक्तिक अध्ययन पद्धति की प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए। अब देखते हैं आप इसका आंसर। देखिए, हाँ, ये इस प्रकार से आपको लिखना है, ये आपके सामने है। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, यहीं से लिखेंगे उत्तर। ठीक है, इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। वैयक्तिक अध्ययन पद्धति गुणात्मक पद्धति का ही एक रूप है जिसे किसी व्यक्ति या संस्था या समुदाय के बारे में पूर्ण एवं गहन जानकारी प्राप्त की जाती है। तो अब आप इसमें परिभाषा लिखेंगे। देखिए, वैयक्तिक अध्ययन पद्धति अर्थ एवं परिभाषा। विभिन्न विद्वानों ने वैयक्तिक अध्ययन पद्धति को इस प्रकार से परिभाषित किया है। सबसे पहले इनका लिखेंगे बीसेंज एवं बीसेंज के अनुसार। वैयक्तिक अध्ययन पद्धति गुणात्मक विश्लेषण का एक रूप है जिसमें एक व्यक्ति, एक परिस्थिति या संस्था का सावधानी पूर्वक तथा पूर्ण विश्लेषण किया जाता है। इसके बाद में श्रीमती पीवी यंग के शब्दों में भी आप लिख देंगे, वैयक्तिक अध्ययन पद्धति किसी एक सामाजिक इकाई, चाहे वह एक व्यक्ति, एक परिवार, एक संस्था, एक सांस्कृतिक समूह अथवा संपूर्ण समुदाय क्यों ना हो, के जीवन की खोज तथा विश्लेषण की पद्धति है। तो ये दो परिभाषाएं हो चुकी है। इसके बाद में देखिए तीसरी परिभाषा। हाँ, तीसरी परिभाषा क्या है, गिंडिंज के अनुसार अध्ययन किया जाने वाला वैयक्तिक विषय केवल एक व्यक्ति अथवा उसके जीवन की एक घटना अथवा विचारपूर्ण दृष्टि से एक राष्ट्र का या इतिहास का एक युग भी हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ तक आप क्या लिख देंगे, वैयक्तिक अध्ययन पद्धति का अर्थ एवं परिभाषा। अब इसकी जो विशेषताएं हैं, इसकी विशेषताएं भी आप लिखेंगे। अब विशेषताएं देख सकते हैं। विशेषताओं में आपको सबसे पहले लिखना है अध्ययन की एक विशिष्ट इकाई। ठीक है, ये पहली विशेषता हो जाएगी जिसमें आपको यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक लिखना है। इसके बाद में दूसरी विशेषता आपको लिखना है गहन अध्ययन, संबंधित इकाई का उसके भूतकाल से लेकर वर्तमान तक के काल का क्रम के अध्ययन किया जाता है, मतलब क्रम से अध्ययन किया जाता है। इसके बाद में आप लिखेंगे संपूर्ण अध्ययन। वैयक्तिक अध्ययन में किसी इकाई अथवा घटना के किसी एक पक्ष का नहीं, वरन इसमें व्यक्ति या संस्था के सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, मनोवैज्ञानिक, भौगोलिक एवं दार्शनिक सभी पक्षों का अध्ययन किया जाता है। चौथा आप लिखेंगे गुणात्मक अध्ययन, पांचवा लिखेंगे आकस्मिक कारकों का अध्ययन और छठा लिखेंगे संपूर्ण पद्धतियों का प्रयोग। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर दो भी आपका कंप्लीट हो, हो चुका है, इतना ही आपको लिखना है। ठीक है, तो ये छह विशेषताएं आप लिख देंगे, अर्थ और परिभाषा लिख देंगे। तो जो ये वैयक्तिक अध्ययन की जो प्रक्रिया है ये आपको इस प्रकार से लिखना है। इसके बाद में देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है ये भी आपको मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री है लिकर्ट पैमाने की विवेचना कीजिए। ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, लिकर्ट पैमाने की विवेचना कीजिए। अब देखिए इसका आंसर।
ये आंसर इसका आ चुका है लिकर्ट पैमाना, ठीक है। इस प्रकार से आप लिकर्ट पैमाना लिखेंगे, देख सकते हैं ये वाला। लिकर्ट की तीव्रता योग मापक पद्धति एक ही बात है, तो यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। मनोवृत्तियों की माप की दूसरी प्रणाली तीव्रता योग मापक पद्धति है, जिसे लिकर्ट पद्धति अथवा आंतरिक असंबद्धता की प्रणाली भी कहा जाता है। ये पद्धति थर्स्टन की समविस्तार पद्धति के समान ही है, अंतर केवल पैमाना मूल्यों के निर्धारण का ही है। इस पद्धति में पैमाना मूल्यों के निर्धारण के लिए कथनों को व्यवस्थित एवं छंटनी करने के लिए बड़ी संख्या में निर्णायकों की आवश्यकता नहीं होती है। ये पद्धति कम जटिल, कम श्रम वाली तथा थर्स्टन प्रणाली के समान ही विश्वसनीय परिणाम देने वाली है। साथ ही निर्णायकों के व्यक्तिगत प्रभाव का बहिष्कार भी करती है। लिकर्ट के इस पैमाने का निर्माण करने के लिए निम्नांकित चरणों से गुजरना पड़ता है। अब देखिए, ये लिकर्ट के जो पैमाना है ये आपको समझाना है। सबसे पहले आपको इसमें इस प्रकार से लिखना है। ये इतना लिखने के बाद में आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे नंबर फर्स्ट डालकर। थर्स्टन विधि के समान ही इसमें भी किसी विषय पर लोगों की मनोवृत्ति मापने के लिए उस विषय के संबंध में पक्ष और विपक्ष बताने वाले समस्त कथनों का संकलन किया जाता है। इन कथनों को अत्यधिक अनुकूल मनोवृत्ति से लेकर के तो प्रतिकूल मनोवृत्ति के क्रम में लिख लिया जाता है। कथनों के चुनाव में तथ्यों की उपेक्षा, तथ्यों के अपेक्षा उनके महत्व एवं मूल्य को अधिक महत्व दिया जाता है। ठीक है, यहाँ तक आप इसमें लिख देंगे। इसके बाद में अगला देखिए, इसी में आप लिखेंगे नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका, प्रत्येक कथन के लिए मनोवृत्तियों की पांच श्रेणियों में विभाजित कर दिया जाता है। जो मनोवृत्तियां उसको कितने श्रेणियों में, पांच श्रेणियों में विभाजित कर दिया जाता है। ठीक है, आ, जैसे देख सकते हैं पूर्ण सहमति, सहमति, अनिश्चित असहमति और पूर्ण असहमति। किसी भी कथन के विषय में उदारदाता, उत्तरदाता अपने विचारों के अनुसार इन पांचों वर्गों में से किसी एक पर निशान लगा देता है। ये पांचों श्रेणियां कथनों के प्रति मनोवृत्ति मापने के पैमाने बिंदु हैं। इन पांचों पैमाना बिंदुओं को वक्र से व्यवस्थित किया जाता है तथा निरंतरता से व्यवस्थित श्रेणियों को उनके महत्व के अनुसार भार भी दिया जाता है, जैसे एक दो तीन चार पाँच अथवा पाँच चार तीन दो एक। भार देने की व्यवस्था विषय के प्रति क्रमशः घटती या बढ़ती सहमति या असहमति को स्पष्ट करने में सहायक होती है। तो ये आपका लिकर्ट पैमाना सेकंड हो चुका है। अब इसके बाद में देखिए थर्ड वाला, इसी में देखिए आपको लिखना है लिकर्ट ने चुने हुए कथनों को 500 व्यक्तियों में वितरित किया और उनसे कहा कि प्रत्येक कथन को 5 में से किसी एक श्रेणी में रखें और उस वर्ग से संबंधित अंकों में भार भी दे दें। अब इसके बाद में ये वाला लास्ट पॉइंट आपको इसमें लिखना है। इसके पश्चात प्रत्येक व्यक्ति के सभी कथनों से संबंधित भार अंकों का कुल योग ज्ञात कर लिया जाता है। इसलिए इस विधि को सर्वयोगकृत मूल्य निर्धारण पैमाना भी कहते हैं। तो ये आपका जो क्वेश्चन था लिकर्ट पैमाना बताइए, तो उसका भी आंसर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन नंबर, हाँ, question number three, question number three हो चुका है, है ना, लिकर्ट पैमाने की विवेचना हो चुकी है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, माध्यिका का अर्थ एवं विशेषताएं लिखिए।
ये ये लिकर्ट पैमाना अच्छे से आप लिखेंगे, ठीक है, स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं इसका। लिकर्ट पैमाना। अब देखेंगे माध्यिका की विवेचना कीजिए, माध्यिका का अर्थ आपको लिखना है और माध्यिका की विशेषताएं भी आपको बताना है माध्यिका की। तो चलिए देखते हैं माध्यिका की परिभाषा और उसकी विशेषताएं। माध्यिका इस प्रकार से आप लिखेंगे। माध्यिका पदमाला में उस पद का मान होता है जो उस पदमाला को दो समान भागों में विभाजित कर देता है, जिससे एक भाग में उस मान से कम और दूसरे भाग में उस मान से अधिक, ठीक है, पद होते हैं। क्या होते हैं? पद होते हैं। माध्यिका संख्या के पैमाना पर वह बिंदु होता है जिससे आधी संख्याएं कम और आधी संख्याएं अधिक होती है। तो ये आपको इस प्रकार से लिखना है, यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक ये माध्यिका की परिभाषा हुई। और एक और परिभाषा कार्नर के शब्दों में इस प्रकार से लिखना है। माध्यिका एक समंक माला का वह पद मूल्य है जो समूह के बराबर, समूह के बराबर भागों में इस प्रकार बांटता है कि एक भाग के सारे मूल जो मूल्य हैं दूसरे भाग से कम होते हैं। तो ये तो हो गई माध्यिका की परिभाषा, ठीक है, माध्यिका की परिभाषा है, माध्यिका का अर्थ हो चुका है। अब हम देखेंगे माध्यिका की विशेषताएं। क्या देखेंगे, याद रखेंगे माध्यिका की विशेषताएं। ये आपकी माध्यिका की विशेषताएं इस प्रकार से आ चुकी है। इसके बाद में लास्ट वाला क्वेश्चन रहेगा हमारा, माध्यिका की विशेषताएं। माध्यिका के द्वारा गुणात्मक प्रतीकों यथा औसत योग्यता, ईमानदारी आदि को व्यक्त किया जाता है। इसके बाद दूसरी विशेषता है माध्यिका बीच का पद होकर उस पद का मूल्य होता है। तीसरी विशेषता है माध्यिका संपूर्ण पद संख्या को दो भागों आरोही व अवरोही में विभाजित कर देता है, ठीक है। तो ये विशेषताएं हो गई इसकी तीन, और इसके गुण भी आप लिख सकते हैं, गुण भी विशेषताओं की श्रेणी में ही आते हैं। माध्यिका भूयिष्ठक की तरह अनिश्चित न होकर निश्चित होता है। प्रत्येक पदमाला में इसके मूल्य का निर्धारण निश्चितता के साथ किया जाता है। माध्यिका पर चरम मूल्यों का प्रभाव नहीं पड़ता। माध्यिका को सरलता से ज्ञात कर सकते हैं। माध्यिका के मूल्य निर्धारण में रेखा चित्रों का प्रयोग काफ़ी सहायक होता है और माध्यिका के बारे में सरलता से जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तो ये माध्यिका का अर्थ और परिभाषा कंप्लीट हो चुकी है और विशेषताएं भी आपकी कंप्लीट हो चुकी है। माध्यिका का अर्थ, परिभाषा और विशेषताएं लिखी, ये प्रश्न था आपका क्वेश्चन नंबर फोर, ये कंप्लीट हो चुका है। इस प्रकार से आप इसका एक स्क्रीनशॉट भी लेकर याद कर सकते हैं, लिख सकते हैं अच्छे से अपनी कॉपी में। अब लास्ट वाला है रेखा चित्र बनाने के नियम बताइए, ये आपका क्वेश्चन है लास्ट वाला, और इस क्वेश्चन के आंसर अब आप देखेंगे, ये वाले इसके आंसर आ चुके हैं। देख सकते हैं आप ये सारे बिंदु रेख बनाने के सामान्य नियम या फिर रेखा चित्र बनाने के नियम एक ही बात है दोनों। तो बिंदु रेखी प्रदर्शित प्रदर्शन करते समय निम्न नियमों का पालन करना आवश्यक है। पहला नियम है बिंदु रेखों की गति। बिंदु रेखों की गति क्षैतिज पैमाने पर सामान्यतः बाएं से दाएं, उदग्र पैमाने पर नीचे से ऊपर होती है। दूसरा आपको लिखना है पूर्ण शीर्षक।
प्रत्येक रेखाचित्र का उपयुक्त व पूर्ण शीर्षक होना चाहिए। तीसरा आपको लिखना है मापदंड का चुनाव। मापदंड का चुनाव एक महत्वपूर्ण कार्य है। मापदंड चुनते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि ये ऐसा हो कि सभी पद बिंदु रेखी पत्र में ठीक रूप से आ जाएं। इसके बाद चौथा आपको लिखना है भुजाक्ष की लंबाई। सामान्यतः इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि लंबाई में भुजाक्ष मतलब कि भुजा का अक्ष कोटि अक्ष की डेढ़ गुनी होना चाहिए। नंबर फाइव में आप इसमें लिखेंगे मापदंड का विवरण। मापदंड का विस्तृत विवरण दिया जाना चाहिए ताकि यह सरलता से समझ में आ सके। और नंबर सिक्स में आपको लिखना है समंकों का प्राप्ति स्थान। आवश्यक स्थान पर समंकों का प्राप्ति स्थान अथवा आवश्यक टिप्पणियां भी दे देनी चाहिए ताकि उनका स्रोत ठीक से पता रहे और उनकी शुद्धता की जांच की जा सके। तो ये समाजशास्त्र बीए फाइनल ईयर आपकी जो एग्जाम है उसके पांचों क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं। और पेपर नंबर सेकंड था, कौन सा था ये? पेपर नंबर सेकंड था सामाजिक अनुसंधान की विधियाँ, ठीक है, मेथड्स ऑफ सोशल रिसर्च, ये वाला पेपर था आपका। और ये भी मैं बता दूं आज कितनी तारीख है, तेरह जून, तेरह जून दो हज़ार इक्कीस। तो पूरे क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, पेपर फर्स्ट के भी हो चुके हैं और पेपर सेकंड के भी हो चुके हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ताकि उनको भी ये सुविधा का लाभ मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताना कि आपको और कौन-कौन से विषय के आंसर चाहिए। Thanks for watching, take care.